हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam for you में। दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पर क्लिक कर दिया है। आपका बिहार पुलिस कांस्टेबल का जो है पेपर भी समाप्त हो चुका है और बॉयज़ और गर्ल्स का फिजिकल भी आपका समाप्त हो चुका है। अब आपकी दोस्तों फाइनल कट ऑफ की बारी है, फिजिकल कट ऑफ की बारी है। पीटी में कितने बच्चे पास किए जाएंगे, क्या आपकी रिजल्ट की अपडेट आई है नहीं, जो भी सवाल आपके दिमाग में चल रहे हैं सभी का जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। तो आप वीडियो के साथ एंड तक बने रहे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो EXAM 4U चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना ताकि आपको यहाँ पर बिहार पुलिस की पल पल की अपडेट मिलती रहे। दोस्तों, मैं सभी बातें आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। अगर आपके इतने नंबर आ रहे हैं तो ये समझ लीजिए आपको बिहार पुलिस की कांस्टेबल की वर्दी मिलने वाली है, यानी बिहार पुलिस में आप कांस्टेबल बनने वाले हैं। तो आप वीडियो के साथ एंड तक जरूर बने रहें। पहले मैं आपको बता देता हूँ, डेली रिपोर्ट के अनुसार जो एक दिन में फिजिकल कराया गया, लगभग 1600 मेल का फिजिकल कराया गया, उसमें से लगभग 700 से अधिक मेल ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया। वहीं बात कर लेते हैं फीमेल की, लगभग 1200 फीमेल का एक दिन में फिजिकल कराया गया, 1200 में से लगभग 500 से अधिक ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया। अब ये समझ लो, अगर आप मेल में 700 और फीमेल में 500 के अंदर आ रहे हैं तो आपका सिलेक्शन होना तय है, आपका सिलेक्शन ये मान लो कंफर्म होने वाला है, क्योंकि आपका फिजिकल भी अच्छा हुआ है और एग्जाम भी आपका अच्छा हुआ है। नेक्स्ट देख लेते हैं पीटी में कितने बच्चे पास किए जाएंगे। तो दोस्तों पीटी में लगभग 15,000 के आसपास तो आपके मेल और 10,000 के आसपास आपके फीमेल पास की जाएगी। Then उसके बाद इसमें आपकी मेरिट लिस्ट लगेगी फाइनल। अगर आपके दोस्तों इतने नंबर आ रहे हैं पीटी में तो ये समझ लीजिए आपको नौकरी मिलने वाली है, यानी आपका फिजिकल आपका क्लियर होने वाला है और आपको वर्दी मिलने वाली है। बिहार पुलिस के जो आपने सपना देखा था वो सपना आपका सच होने वाला है, क्योंकि आपका रिजल्ट बहुत ही जल्दी आने वाला है। रिजल्ट डेट क्या होगी सभी बातें मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, तो आप वीडियो तक एंड तक जरूर बने रहे और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना ताकि उनको भी पता चल जाए। अगर आपके दोस्तों बिहार पुलिस में इतने नंबर आ रहे हैं तो आपका सिलेक्शन होना तय है, आपको नौकरी मिलने वाली है। वहीं पीटी की बात कर लेते हैं, अगर आपके इतने नंबर हैं, अगर आप मेल कैंडिडेट है और रनिंग में 20 नंबर, हाई जंप में 21 और शॉर्ट पुट में 21 से 25 नंबर आपके आ रहे हैं तो ये समझ लीजिए आपको नौकरी मिलने वाली है, यानी बिहार पुलिस में आप कांस्टेबल बनने वाले हैं। वहीं फीमेल की बात कर लेते हैं, अगर आप फीमेल कैंडिडेट है और जनरल में है और आप रनिंग में 30 नंबर, हाई जंप में 17 और शॉर्ट पुट में 17 से 21 नंबर आप लेकर आ रहे हैं तो ये समझ लीजिए आपको नौकरी मिलने वाली है, यानी बिहार पुलिस में आप कांस्टेबल बनने वाली हैं। वहीं कट ऑफ की बात कर लेते हैं दोस्तों, अगर आपके इतने नंबर आ रहे हैं तो ये समझ लीजिए आपको नौकरी मिल गई बिहार पुलिस की। अगर आप मेल कैंडिडेट है और जनरल में हैं और आपके दोस्तों 70 से लेकर 72 नंबर आपके आ रहे हैं तो ये समझ लीजिए आपको नौकरी मिलने वाली है। जो आपने सपना देखा था वो सच होने वाला है, क्योंकि आपका रिजल्ट बहुत ही जल्दी घोषित होने वाला है। वहीं ई डब्ल्यू एस की बात कर लेते हैं, ई डब्ल्यू एस में आपके 67 से लेकर 70, सड़सठ से लेकर अगर आपके सत्तर नंबर आ रहे हैं ईडब्ल्यूएस में तो आपको नौकरी मिलने वाली है। वहीं बात कर लेते हैं ओबीसी की। अगर आप ओबीसी में हैं और आपके पैंसठ से लेकर अड़सठ नंबर आ रहे हैं, एससी के लिए इकसठ से लेकर चौंसठ और एसटी के लिए अट्ठावन से लेकर इकसठ नंबर अगर आपके आ रहे हैं तो ये समझ लीजिए आपको नौकरी मिलने वाली है, बिहार पुलिस में आप कांस्टेबल बनने वाले हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, अगर आप फीमेल कैंडिडेट है दोस्तों, जनरल में है और आपके पैंसठ से लेकर अड़सठ नंबर आ रहे हैं जनरल में तो आपको नौकरी मिलने वाली है, यानी बिहार पुलिस में आप कांस्टेबल बनने वाली है। वहीं बात कर लेते हैं ईडब्ल्यूएस की। ईडब्ल्यूएस में आपके बासठ से लेकर पैंसठ नंबर, ओबीसी में आपके साठ से लेकर तिरसठ नंबर, एससी में आपके अट्ठावन से लेकर इकसठ नंबर और एसटी में आपके पचपन से लेकर अट्ठावन नंबर। अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं और आपके इतने नंबर आ रहे हैं तो ये समझ लीजिए आपको नौकरी मिलने वाली है। जो आपने सपना देखा था वो सपना आपका सच होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आपका रिजल्ट बहुत ही जल्दी आने वाला है। रिजल्ट कब तक आ जाएगा आपका? रिजल्ट आएगा आपका मार्च के लास्ट वीक में। इससे पहले आपका रिजल्ट नहीं आएगा, मार्च के लास्ट वीक में आपका रिजल्ट आएगा। डेट अभी कंफर्म नहीं हुई है, जब डेट कंफर्म होगी मैं आपको बता दूंगा, तो आप चैनल के साथ जरूर बने रहना और अपने सभी दोस्तों के पास शेयर जरूर कर देना वीडियो को, ताकि उनको भी पता चल जाए अगर आपके बिहार पुलिस में इतने नंबर आ रहे हैं तो आपका सिलेक्शन होना तय है, आपको वर्दी मिलने वाली है। बोनस के मार्क्स दोस्तों आपको कितने मिल सकते हैं? बोनस के मार्क्स अगर आपको मिले दो से तीन नंबर मिलेंगे, इससे ज़्यादा आपको बोनस के मार्क्स नहीं मिलेंगे। कभी आप ये सोचो कि आपको पाँच से दस नंबर मिल जाएंगे, ऐसा नहीं होगा, दो से तीन नंबर मिल सकते हैं बिहार पुलिस में केवल बोनस के। सभी बातें मैंने आपके साथ डिस्कस कर ली। कोई क्वेश्चन क्वेरी डाउट रह गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करके जरूर जाना EXAM 4U channel को, और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना ताकि आपको यहाँ पर बिहार पुलिस की पल पल की अपडेट मिलती रहे। और दोस्तों अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना ताकि उनको पता चल जाए, उनको भी खुशखबरी मिल जाए। अगर आपके इतने नंबर हैं तो आपका सिलेक्शन होना तय है, यानी बिहार पुलिस में आप कांस्टेबल बनने वाले हैं। तो इस वीडियो में इतने वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।